हेलो एंड welcome, स्वागत है आप सभी का Samachar Pulse चैनल पे। देख लेते हैं क्या कुछ इंपॉर्टेंट एडिटोरियल आज हमें डिस्कस करना है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे उस न्यूज़ की जो हमारा छूट चुका था, आई मीन टू से कि जो न्यूज़ हमारा कल का आर्टिकल बचा हुआ था उसे हम डिस्कस करेंगे। और आपको क्या करना है, आपको एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का आंसर देना है कमेंट बॉक्स में। ये क्वेश्चन 2022 में पूछा गया था और इस क्वेश्चन का जो डिटेल्स है वो हम अंदर आर्टिकल के अंदर डिस्कस करेंगे, बिकॉज आज का जो आर्टिकल है शशि थरूर के द्वारा लिखा गया आर्टिकल है और वो इसी तरह की ब्रीडिंग से संबंधित है जिस पे क्वेश्चंस बनने की संभावना है, तो you have to watch it, right. लेकिन इसका आंसर आपको कमेंट में देना है। बात करते हैं जो हमारा कल का आर्टिकल बचा हुआ था, that is M I R V, जो हमारी अग्नि 5 मिसाइल है उससे संबंधित है। क्या न्यूज़ है डिटेल से डिस्कस करते हैं। देखो, सबसे पहले हम बात करेंगे अगर इंडिया के पास आज के डेट में जो न्यूक्लियर ट्रायड है, यानी वो त्रिशूल जो न्यूक्लियर, अ, पावर्स भारत के पास है, अगर हम बात करें तो लैंड वेक्टर में भारत के पास आज के डेट में पृथ्वी है, अग्नि मिसाइल्स है, अग्नि के 5 सीरीज से हम डिस-, डिस्कस करेंगे आज। एयर वेक्टर में भारत के पास सुखोई है जो कि सबसे पुराना है, मिराज है, जुगाड़ है, इवन राफेल अब हमारे पास है ना। उसके बाद सी वेक्टर में हमारे पास बहुत सारे वेपन्स चल रहे हैं जिसमें सबमरीन्स हैं, मतलब ब्लास्टिक मिसाइल सबमरीन्स हैं, ठीक है, और जो है अरिहंत है हमारे पास। तो इस तरीके से हमारे पास सी के अंदर बहुत सारे हैं और जिस पे बहुत सारे पे काम चल रहा है, यानी अरिहंत वगैरह, तो बहुत सारे पे काम चल रहा है, ठीक है ना। अगर हम अभी के डेट में बात करें जो अग्नि हमारी मिसाइल्स है जिसके बारे में अभी हमने डिस्कस करना है डिटेल से, तो सबसे पहले जो अग्नि 1 लॉन्च हुआ था ना, वो 1989 के टाइम में इंडिया में लॉन्च हुआ था, पहली जो अग्नि 1 हमारी आई थी ना। उसके बाद हम देखेंगे कि अग्नि के अलग-अलग वेरिएंट्स आते गए और अग्नि जो 5 है वो टेस्ट की गई थी सक्सेसफुली 2018 में, लेकिन उसके बाद उसमें न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज़ बढ़ाने के लिए, न्यूक्लियर ब्लास्टिक मिसाइल बनाने के लिए जो है टेस्टिंग अभी हुई है। और उसके बाद हम देखेंगे क्या कुछ उसमें लूपहोल है, क्या कमियां हैं, कैसे हम कंपैरिजन कर रहे हैं चाइना के साथ, उसे डिटेल्स, डिटेल से डिस्कस करेंगे। देखो, अगर हम अग्नि 1 की बात करें तो 700 से 800 किलोमीटर का रेंज है और अभी तक की अगर हम बात करें लैंड वेक्टर मिसाइल्स में अग्नि 5 जो है वो भारत की सबसे अधिक दूरी तय करने वाली मिसाइल है। ब्रह्मोस को आप भूल नहीं सकते, डेफिनेटली ब्रह्मोस एक है, लेकिन उसके बाद हम देखेंगे अग्नि 5 जो हमारी है वो 5000 किलोमीटर जो है, अ, रेंज की ब्लास्टिक मिसाइल है। और इससे पहले अग्नि 2 जो है 2000 किलोमीटर रेंज, 3 3000, 4। तो आपको देखना है ना, जैसे अग्नि 1 के बाद आप 2 से अगर आओगे तो आपको 1000, 2000 इस तरह से, 2 का मतलब 2000, 3 का मतलब 3000, ऐसा है नहीं नॉर्म्स में, आपको याद करने का एक बता रही हूँ कि इस तरीके से आप याद रख सकते हैं कि जो रेंज क्या है। अगर हम बात करें जो अग्नि 5 ब्ला-, ब्लास्टिक मिसाइल हमारी है, इसका जो नाम है वो क्या है, दिव्यास्त्रा, और ये DRDO के द्वारा बनाया गया सिग्निफिकेंट इंपॉर्टेंट है हमारी, इसकी बहुत स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। जैसे कि मैंने बताया कि 5000 किलोमीटर मिसाइल रेंज की ये अग्नि 5 इंडिया की लॉन्गेस्ट मिसाइल है जिसकी रेंज इतनी ज़्यादा है, जिसकी टेस्टिंग हो गई है। देखो, ये MIRVS का मतलब क्या है?
बेसिकली ये मल्टीपर्पज जो है multiple independently targetable re entry vehicles है। मतलब नहीं समझे, <clears throat> मतलब हमारे पास जो न्यूक्लियर आर्सेनल्स है ना, जो न्यूक्लियर्स हमारे पास वॉरहेड है, मान लो न्यूक्लियर बम 1 2 3 4 इस तरह से समझ लो, तो ये जो है एक साथ लॉन्च कर सकता है, मल्टीपल कर सकता है, एक साथ कर सकता है। अभी जो लॉन्च की गई है उसमें क्या बातें हैं ये देखेंगे, but M I R Vs technology जो है इसमें मल्टी टाइम्स आप री एंट्री करा सकते हो न्यूक्लियर आर्सेनल्स की। अब देखो अगर हम बात करेंगे कि तो भारत ना इस सेक्टर में बहुत ही मतलब इसको प्राप्त करके, इस मिसाइल को प्राप्त करके भारत इस सेक्टर में काफ़ी आगे बढ़ गया है और डिफेंस इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा काफ़ी बूस्ट हो गया। इवन हम उन 5 देशों में शामिल हो गए जिनके पास ऐसे वेपन्स हैं जिसमें US, Russia, China, France, UK है और अब इसमें इंडिया आके जुड़ गया। तो हम एक जो है मिसाइल के तौर पे देखा जाए तो एक इलीट ग्रुप के मेंबर बन चुके हैं। M I R Vs capable Bharat अब हो चुका है। नाउ इसके सिग्निफिकेंस क्या है, वही तो जलन मचेगी चाइना को, ऑब्वियस सी बात है। चाइना के बारे में आपने कई देखा होगा, कहीं पे भी जब भी इंडिया का मैटर आता है चाइना हमेशा अपना दबदबा कायम करने की कोशिश करता है, बट इंडिया जो है बिल्कुल भी दबने वाला नहीं है। बिल्कुल अपनी हमारी स्ट्रैटेजी है, बिल्कुल एक सॉवरेन नेशन है, ना हम छेड़ते हैं ना हम कोई हमें छेड़े तो हमें पसंद आता है। तो देखो यहाँ पे जो बात करेंगे चाइना से कंपैरिजन की, अगर हम बात करेंगे, चूँकि आर्टिकल में डिस्कशन इसी मैटर पे हुआ है कि जो चाइना की ब्लास्टिक मिसाइल है इसका नाम है एच क्यू नाइनटीन, उसके सामने हमारे अग्नि 5 जो है इसमें मल्टीपल चीज़ें जो हैं वो डिफ़र हैं जो हमें अलग से ट्रैप में डाल सकती हैं। अब कैसे हैं देखो, उसके पीछे क्या जो देखो आर्टिकल में ना जो बैकग्राउंड है वो तो ठीक है, बट आर्टिकल में लूपहोल बताए जाते हैं, तो हमें पता होना चाहिए कि हमारी कमियां कहाँ पे हैं, साइड बाय साइड उसका निराकरण हम देख पाएंगे। <clears throat> तो जो चाइना की मिसाइल है ना एच क्यू नाइनटीन और इंडिया की जो अग्नि 5 है इससे कंपैरिजन है, तो ये आपको भी याद रखना है, आंसर राइटिंग में आप यूज़ करेंगे। ना अगर हम बात करेंगे जो अग्नि 5 है ये हेल्प कर रहा है, ऑब्वियस सी बात है इस मैटर में। अगर जब चाइना के पास ये एच क्यू नाइनटीन था, मतलब इतने हाईएस्ट रेंज का मिसाइल था और मल्टीपल न्यूक्लियर वेपन इसमें लोड किए जा सकते थे, तो भारत के पास ऐसा कुछ नहीं था उस टाइम पे। अग्नि 5 आने से तो जो साइनो इंडिया न्यूक्लियर डिफरेंस जो डिटरेंस है वो हम कायम कर पाए, मतलब हमने अपना डिटरेंस जो है वो कर सकने में हम चाइना के सामने सक्षम हो पाए, ये तो बिल्कुल है इसके आने से। लेकिन अगर हम बात करेंगे यहाँ पे देखो जो M I R V capabilities है हमारी, इसमें बहुत सारे जो टेक्निकल क्राइटेरिया हैं इंक्लूडिंग जो न्यूक्लियर वार हेड है या जो अदर लो वेट के जो वार हेड्स हैं उनको जो है लॉन्च करना, उनकी री एंट्री कराना, राइट, उसमें कुछ प्रॉब्लम्स भारत को देखने को मिलेगा। अब क्यों मिलेगा? क्योंकि भारत ने अपने जो न्यूक्लियर अग्नि फाइव हमारी जो लॉन्च हुई है इसकी ना मल्टीपल टेस्टिंग नहीं की है। ऐसा आर्टिकल का कहना है कि जो डीआरडीओ है वो इसकी टेस्टिंग सही से नहीं कर पाया है। री एंट्री जो व्हीकल्स में होनी है वो कितना सही हो पाएगा ये हम अभी सक्षम नहीं हो पाए हैं उसको जांच करने में। अब इसके पीछे क्या कारण थे, तो इसके पीछे कुछ टेक्निकल कारण थे, चैलेंजेस थे। इंजीनियरिंग चैलेंज को पास करते हुए भारत ने इस चीज़ को किया है, बट ये अलग बात है कि हम जो है इसको टेस्ट नहीं कर पाए। मल्टीपल टेस्ट करके भारत को देखना था, तभी हम समझ पाएंगे कि कितना ज़्यादा इन्हांस कर सकते हैं, इसकी मोबिलिटी क्या है और लॉन्च करने में क्या दिक्कत आएंगी। तो ये स्पेकुलेशंस है। और एक स्पेकुलेशंस ये भी है कि जो मल्टी बोला गया है बट अभी जो हमारी रिसेंट कैपेसिटी है वो हम बेसिकली तीन ही वॉर हेड को ले सकते हैं, तीन ही न्यूक्लियर वॉर हेड को लेने की क्षमता है अभी हमारे पास, ये बताया जा रहा है। एटमॉस्फेरिक टेस्टिंग का यही रिजल्ट है, इस आर्टिकल में यही कहना है। बट चैलेंज यही है कि हम उससे मल्टीपल यूज़ कर सकते हैं, बट मल्टीपल कर सकते हैं ऐसा कोई टेस्टिंग हमने किया नहीं है, बट हमारा दावा ऐसा है। नाउ अगर हम बात करें कि आर्टिकल लास्ट में ये कहता है, ऑप्टिमिस्टिक बातें कहता है, नेगेटिव पॉइंट की बात की, देखो ऑल्दो अच्छी बात है कि हमने हमारे पास पोटेंशियल तो है, एटलीस्ट हमने क्रिएट तो किया, बट हमारी जो बी ए आर सी है that is a Bhabha atomic research centre, वो सक्सेसफुली डेफिनेटली हम जो है इम्पैक्टफुल न्यूक्लियर वेपन्स बना पाएंगे, जिससे हमारी जो एम आई आर वीज़ है उसकी कैपेसिटी को और हम बूस्ट कर पाएंगे चाइना को, और हम सिग्निफिकेंट मैनर में डिटरेंस क्रिएट कर सकेंगे। और ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि भारत की एक नई प्रोजेक्ट आ रही है, that is a S L B M, right, long range submarine nuclear ballistic missile है, आने वाली है। ये भारत का अपने आप में एक न्यूक्लियर आर्सेनल है जो कि बिल्कुल विश्व में स्पेसिफिक होगा और ये चाइना को ऑब्वियस सी बात है न्यूक्लियर क्षेत्र में चैलेंज दे पाएगा। तो परेशानियां अग्नि फाइव के साथ क्या थी, उसमें कैसे दिक्कत है, उसको क्या दिक्कत है, भारत का दावा क्या है और आने वाले समय भारत क्या कर रहा है जिससे चाइना के साथ जो हमारा बॉर्डर टेंशन है उसे हम दूर कर पाएंगे, ये आर्टिकल कहता है। ना देखो जो हमारा दूसरा न्यूज़ है ना, ये आज का जो न्यूज़ है, जो आज के न्यूज़पेपर में जो आर्टिकल है वो जो है वाचुर काउ से संबंधित है, गाय से संबंधित एक आर्टिकल है, गाय की वेराइटीज़ है, ब्रीडिंग टेस्टिंग से संबंधित है और इसमें क्या चेंज, क्या नए न्यूज़ भी हैं उसे भी हम ऐड ऑन करके डिस्कस करेंगे और कैसे क्वेश्चन बन सकता है UPSC में वो भी हम देखेंगे। और एक अच्छी बात आपको बता दें कि जो डेट है UPSC प्रीलिम्स का वो चेंज हो चुका है जस्ट बिकॉज ऑफ हमारे यहाँ आम चुनाव यानी कि लोकसभा चुनाव, जनरल चुनाव होने वाला है। तो 16 जून को अब जो है अब UPSC प्रीलिम्स होना है। तो ये बहुत बड़ी बधाई उनकी जिनकी प्रिपरेशन अभी तक नहीं हो पाई थी। लेकिन मैं आपको बता दूं जितना ज़्यादा एग्ज़ाम डिले होता है ना, जैसे 2020 में जो कोविड के टाइम पे हुआ था, मतलब बार बार ऐसा एग्ज़ाम का डेट बढ़ता जा रहा था, उतने ही बर्डन बढ़ता जा रहा था। मेरा तो स्पेसिफिकली मुझे ऐसा लगा था कि अरे यार अब क्या हो गया, अब क्या हो गया, लेकिन अच्छे परिणाम हुए थे, बट टेंशन बढ़ता जाता है। तो मुझे लगता है कि प्रीलिम्स जितना जल्दी हो जाए, ख़त्म हो जाए, और फेल पास का तो पता चल ही जाएगा तुरंत ही। लेकिन अगर ऑब्वियस सी बातें देंगे तो यही सोच के देते हैं कि पास ही होंगे, डेफिनेटली अच्छा मेहनत आप कर रहे हैं, क्वालिटी आपकी मेहनत की अच्छी होगी, तो आप Mains का प्रिपरेशन अच्छे से कर पाओगे फ्री हो करके, मतलब आपका ना वेस्ट नहीं होगा। तो मुझे मेरे को पर्सनली अपनी तैयारी में ऐसा ही लगा ना। अगर हम बात करेंगे दूसरी जो हमारी न्यूज़ है वो है किसे संबंधित, वो नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी से संबंधित है, इंडिया की जो नेबरहुड पॉलिसी है, ठीक है। तो इसको हमने डिस्कस किया है आपके साथ, लेकिन इसे थोड़े कुछ नए पॉइंट इसे डिस्कस कर लेते हैं जल्दी से। देखो <clears throat> हमें ना जो है ग्लेफू टाउन, जो भूटान का टाउन है, क्योंकि अगले ही वीक मतलब इस वीक के एंड में जो है प्रधानमंत्री मोदी जी भूटान जाने वाले हैं। भूटान के जो नेशनल हेड थे वो हमारे यहाँ आए थे। <clears throat> देखो हमें डिटेल से भूटान से संबंधित आर्टिकल डिस्कस किया है, प्लेलिस्ट में जाकर के कल परसों की जो न्यूज़ है आप देख लीजिएगा। एग्जैक्टली मुझे डेट याद नहीं है, सोलह सत्रह तारीख का डेट है, तो उसमें हमने डिटेल से डिस्कस किया है इंडिया भूटान रिलेशन के बारे में। लेकिन इसमें जो नए पॉइंट हैं वो ये हैं कि स्पेसिफिकली जो गेलेफू जो टाउन बनने वाला है वो स्पेशल इकोनॉमिक जोन है, भारत उसमें बहुत ज़्यादा सहायता कर रहा है। भारत में भारत की जो चीज़ें हैं जैसे कि योगा वगैरह हो गया, और जो भी इम्पॉर्टेंट चीज़ जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और जो हमारे प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू के द्वारा जो भी इम्पॉर्टेंट डिस्कशन हुए हैं इस पॉइंट में, जिसमें एक मेजर पॉइंट क्या आ रहा है हाइड्रो पावर कॉरपोरेशन का। तो हाइड्रो पावर कॉरपोरेशन में भारत वहाँ पे क्या करने वाला है उस पर बात यहाँ पे की गई है। और स्पेसिफिकली जो वहाँ पे हमारा हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट चल रहा है, ठीक है, तो उसमें डिले हो रहा है और डिले होने के क्या रिपरकशंस आएंगे, किस तरह से उसका फाइनेंशियल बर्डन बढ़ जाएगा, इस पर डिस्कशन किए गए। तो बहुत मेजर पॉइंट निकल के नहीं आ रहे, ऑल्दो पॉलिटिकल बहुत ज़्यादा इसमें किया गया है और बहुत अच्छे पॉइंट्स हमने डिस्कस करके रखा है पहले से, तो उसे री रिपीट करने का कोई मतलब नहीं बनता है। बस मेजर वही है कि हम हमारी तरफ से जो बनाया जा रहा है, इंडिया की तरफ से जो भूटान के अंदर जो बनाया जा रहा है हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट, उसमें डिले हो रहा है और डिले होने का कॉस्टली कॉस्ट इफेक्टिव कितना होगा उस पर डिस्कशन हो रहा है, और भूटान कितना पेशेंस रख पाएगा इस पर बात हो रही है, क्योंकि भूटान ऑलरेडी जो है एलिगेशन लगाता है ब्रदरहुड का, भूटान क्या नेपाल सभी ऐसा एलिगेशन लगाते हैं और सभी चाइना की तरफ शिफ्ट होते जाते हैं, समझ गए ना। तो क्योंकि चाइना के पास जेबी भर के पैसा है, वो जल्दी से इन्वेस्ट करता है, जल्दी जल्दी डेवलपमेंट करना शुरू करता है। इंडिया बातें तो करता है अच्छी अच्छी, काम भी करता है अच्छे अच्छे, लेकिन थोड़ा स्लोली होता है। तो हमारा वही फंडा है, slowly and steady win the race, but China ऐसा मानता नहीं है ना। आगे हम बात करेंगे जो काउ से संबंधित हमारा आर्टिकल था, मैंने बताया शशि थरूर जो कि केरला से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, उनके द्वारा लिखा हुआ आर्टिकल है। <clears throat> नाउ नाउ देखो इसमें बताया गया है ना कि जो सोसमा आईपे हैं, जिनको पद्मश्री अवार्ड 2022 में मिला था, वो बायोडाइवर्सिटी के प्रिजर्वेशन में इनको ये अवार्ड मिला था। स्पेसिफिकली जो वेचूर काउ की प्रजाति है, ब्रीड है, इसको बचाने की क्रम में इनको ये अवार्ड मिला था। इनके लाइफ में बहुत स्ट्रगल हुआ इस गाँव गाय को लेकर के। देखो आज़ादी के बाद ऑब्वियस सी बात है मॉडर्नाइजेशन हुआ एग्रीकल्चर में, लाइव स्टॉक में, जिसके कारण हमारी जो इंडिजीनियस ब्रीड थी ना, हमारी जो पशुधन है और जो हमारी मतलब देसी जो नस्ल थी ना वो बर्बाद हो गई मॉडर्नाइजेशन के कारण। वाइट रेवोल्यूशन आया जिसमें मिल्क प्रोडक्शन पे हमने बहुत विशेष ध्यान दिया, पर हमारी जो देसी नस्ल की प्रजातियाँ थी ना वो जो जिनकी दूध देने की क्षमता कम थी, जो गाय है देसी गाय उनके दूध देने की क्षमता कम है, तो हमने क्या किया, ऐसे ब्रीडिंग कराया उनके विदेशी नस्लों के साथ जिससे गाय की जो दूध देने की कैपेसिटी है वो बढ़ जाए। तो हमारी देसी नस्ल लुप्त हो गई, बट ये जो आ, हमारी यहाँ पे देखेंगे सुषमा आयपे हैं, इन्होंने बहुत ज़्यादा इस मेहनत इसमें मेहनत की है और क्रॉस ब्रीडिंग का जो जेनेटिक इश्यूज़ हमारे सामने आया जिसमें हमारी बहुत सारी गायों की जो जो देसी नस्ल थी वो बर्बाद हो गई। लेकिन उसी क्रम में जो वेचुर काव हैं इनके इनको रिस्टोर करने में इनका बहुत योगदान रहा। वेचुर काव डिसअपेयर हो चुका था, लेकिन हम देखेंगे कि किस तरीके से 1989 में ही डिसअपेयर हुई इस गाय की प्रजाति को ये और इनके एक स्टूडेंट, क्योंकि जो है प्रोफेसर है तो इनके अंदर में रिसर्च कर रहे थे, अनिल नाम के एक स्टूडेंट थे इनके, जिन्होंने इस चीज़ को डिस्कवर किया और उसके बाद ना केवल डिस्कवर किया बल्कि जो केरला की यूनिवर्सिटी, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी, वहाँ पे आठ तरह की जो लुप्त हुई गाय थी उनकी प्रजाति को बचाने में इन्होंने बहुत बड़ी भूमिका निभाई। इसके क्रम में इन्हें बहुत सारी चीज़ों को फेस आउट करना पड़ा, लाइक इनके ऊपर जिन चोरी का आरोप लगा, फॉरेन में इनके ऊपर आरोप लगा, इवन जो इनके कलीग थे, ऑफिस के कलीग थे, जो यूनिवर्सिटी के अंदर थे और जो गवर्नमेंट स्टाफ थे उनका भी इनको सामना करना पड़ा। इवन इनके ऊपर जो है झूठे आरोप भी लगे कि ये जो है पेटेंट विदेशों में ली है अपने देसी नस्ल की गाय को बेचने का, तो ये भी एक आरोप इनके ऊपर लगा। बट ऑल टुगेदर बहुत सारे हु एंड क्राई होने के बावजूद ये जो है वैचुर अम्मा कहलाती हैं, क्योंकि इनको निकनेम दिया गया वैचुर काव, जो हमारी लुप्त हो गई प्रजाति थी उसको इन्होंने बचाया बायोडाइवर्सिटी के इतने चैलेंज होने के बावजूद भी। तो हम ये देखेंगे कि इनका लोकल नेम, निक नेम केरला में तो इन्हें यही कह के बुलाया जाता है, लेकिन बाद में इतने चैलेंजेस फेस करने के बाद देखो आईसीएआर जो हमारी है ना, Indian Council of Agriculture Research है ना, इन्होंने इनके काम को पहचाना, देखा और उसके बाद इन्हें बहुत सारे गवर्नमेंट सपोर्ट मिले। उसके बाद हम देखेंगे कि इन्हें जो है अवार्ड भी मिला, जो हमने डिस्कस किया स्टार्टिंग में। तो इस तरीके से ये गाय जो है हमारी वो हमारे देश के अंदर इस्टेब्लिश्ड हो पाई, जो कि लुप्त हो गई थी। तो आर्टिकल में बेसिकली देखो, चूँकि अभी चुनाव भी है केरला से संबंधित, ये देखो न्यूज़ तो पुरानी है क्योंकि 2022 में ही अवार्ड मिला था, लेकिन चूँकि अभी न्यू इलेक्शंस हैं तो आप जिस भी क्षेत्र के हैं उस क्षेत्र से संबंधित कुछ ना कुछ आपको जो मेन लोग हैं उनसे संबंधित अगर आप कुछ लिखते हैं तो फिर एक ना एम्पैथी क्रिएट हो पाती है। बस इसी कारण से ये आर्टिकल है, मुझे ऐसा लगता है पढ़ने के बावजूद। तो देखो अभी लेकिन जो इम्पोर्टेंट चीज़ मैं आपको बताने जा रही हूँ एक इंपॉर्टेंट है, आप समझो कि रिसेंटली अभी ऐसा हुआ है कि एमपी की जो यूनिवर्सिटी है उन्होंने चार गाय की जो हमारी नस्ल है उनकी क्रॉस ब्रीडिंग कराई है, जीनोम सीक्वेंसिंग कराई है। अब ये जो भोपाल के अंदर जो हमारे Indian Institute of Science Education and Research है, इन्होंने चार गाय की प्रजातियाँ कौन-कौन सी, कपिला, कासगोड कपिला, वैचुर और ओंगला, ठीक है, तो ओंगेले बोलेंगे एक्चुअली। तो ये चार तरह की गाय की प्रजातियों को क्रॉस ब्रीडिंग कराया जा रहा है जिससे अच्छी नस्ल की गाय हो सके। अब देखो वैचूर तो हमने देखा कि केरला की है और ये वर्ल्ड की स्मॉलेस्ट जो है मतलब गाय मानी जाती है। और एक चीज़ समझिए कि वर्ल्ड वॉच लिस्ट में डोमेस्टिक एनिमल डाइवर्सिटी में ये शामिल है और इसमें लिस्टेड है ये फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। देखो एक इंपॉर्टेंट चीज़ और समझो कि जो ओंगेले गाय है, गाय है ये आपकी आंध्र प्रदेश की प्रजाति है, इसको नाम भी याद रख सकते हो, साइंटिफिक नाम बॉस इंडिकस, ठीक है। और उसके बाद हम देखेंगे कि ये बेसिकली पाई जाती है आपके ईस्ट अफ्रीका में, भारत के अंदर और मैक्सिको के अंदर, ठीक है। नाउ जो कासगोड ड्राफ्ट डाफ्ट है, जो कासगोड की ना दो है, एक कासगोड जो है डाफ्ट है और दूसरा है कासगोड कपिला, ठीक है। तो कासगोड डिस्ट्रिक्ट केरला के अंदर भी है कासरगोड़ा, और एक जो है कासरगोड आपके कर्नाटक में है। तो ये केरला वाली है, थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा आपको और यहीं पे कंफ्यूजन होगा, ऐसे ही क्वेश्चन UPSC देता भी है। तो कासरगोड है और यहाँ पे हम देखेंगे दूसरा भी कासरगोड है, बस एक में कपिला लगा हुआ है, एक जो है आपका ड्राफ्ट है जो कि केरला का है। अब इसमें देखो इन इनकी ब्रीडिंग कराई जा रही है, चारों की मिक्स मिक्स ब्रीडिंग है, इसके अलग अलग टाइप्स भी हैं, तो आप देख सकते हो ना। यहाँ पे हम <coughs> एक्सक्यूज़ मी, यहाँ पे हम देखेंगे कि दोनों को ना पहचानना थोड़ा मुश्किल होता है, बट एक चीज़ है कि एक तो कि एक जो गाय गाय होती है उसकी आइज़ थोड़ी सी गोल्डन टाइप की होती है। तो ये बहुत पिकुलियर इन्फॉर्मेशन इसलिए क्योंकि मैंने इसे फाइंड आउट करने की कोशिश की कि दोनों में डिफरेंस क्या होता है, नाम तो एक जैसा है। तो ब्रीडिंग इनकी कराई जा रही है, ये यहाँ से क्वेश्चन बनने की भरपूर संभावना है। तो जो क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा उसका आंसर आप देंगे कमेंट बॉक्स में। Thank you, thanks for watching.